Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद और खुशहाल होंगे। And happy Sunday to all of you. Video है कल का, डिनर में मैं, मैंने बनाया था बहुत ही अमेजिंग सा दाल मखनी। इसका बहुत ही अच्छा डिटेल में रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, आप भी बनाइएगा, आपको ये पसंद आएगी I am sure. शुरुआत करते हैं दाल से, और दाल लेना है उड़द होल, काली दाल जो होती है वो वाली दाल लेनी है, और राजमा। अगर आपने एक कप लिया है उड़द दाल तो एक चौथाई कप आप राजमा ले सकते हो। राजमा भी इसमें ऑप्शनल है। राजमा और उड़द के दाल को बहुत अच्छी तरह, बहुत अच्छी तरह मतलब छः सात बार धो लेने के बाद इसको थोड़े हरे इलायची, एक काला इलायची, सिनेमन स्टिक, थोड़ा सा तेज़पत्ता, एक छोटा सा ही तेज़पत्ता डाला है मैंने, स्वाद के हिसाब से नमक डालकर प्रेशर कुक कर लीजिए। छः सात सीटी लगानी होगी इसमें तो ये सॉफ्ट हो जाएगा। आपको ध्यान देना है कि आपका जो राजमा है और जो दाल है वो बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाए। प्रेशर कुक करने का यही पर्पस है। दाल तो अभी आगे बहुत देर तक हमको पकानी है, तो उसका जो टेस्ट है, क्रीमीनेस है, स्मूथनेस है, वो बाद में अचीव कर ली जाएगी, बट वो गलाना आपको कुकर में ही है। आप चाहें तो इसे ओपन पैन में भी गला सकते हो, but it takes a lot of time. अगर आप प्रेशर कुक में भी बना रहे हो ना, तो दाल मखनी बनाने के लिए आप कम से कम एक डेढ़ घंटा लेकर चलिएगा, इतना वक्त इसे लगता है। दाल उबल रही है, मीनवाइल मैंने बना लिया है चाय। चाय एंजॉय करने के बाद मैं दाल रिज्यूम करूँगी। दाल को छः सात सीटी लग गए थे तो इसका प्रेशर ऑटोमेटिकली रिलीज़ हो जाने के बाद मैंने इसका ढक्कन खोला है। इसका मोस्ट ऑफ द पानी ख़त्म हो चुका है, ज़्यादा पानी मैंने रखा भी नहीं था। इस स्टेज पे सबसे पहले तो जो आपने गरम मसाले डाले हैं मोटे-मोटे, उनको निकाल लीजिए। बेहतर होगा गिन कर डाले हैं सो that आपको पता हो कि कितने निकालने हैं। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। यहाँ पे राजमा और दाल अच्छी तरह पक चुके हैं, बट ये खड़े-खड़े लग रहे हैं। दाल मखनी एकदम ही मखनी स्मूथ होती है, तो अभी इसको पकाना है। इसमें मैं और पानी डालूंगी, और दाल मखनी में आपको स्टेजेस पे बार-बार पानी डालना पड़ता है, क्योंकि जो उड़द दाल होती है ना, ये बहुत चिकनी होती है, ये जल्दी से आपकी दाल को गाढ़ा कर देता है। तो आपको पकाते पकाते दाल गाढ़ी फील होने लगेगी, तो आप उसे डाइल्यूट कर दीजिए पानी से। तो that's how आपको इसे पकाते रहना है, थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते रहिए जब भी आपको दाल गाढ़ी लगे। कढ़ाई में मैंने लिया है थोड़ा ऑयल और थोड़ा बटर यहाँ पर डालना है अभी। और इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज मैं ऐड कर रही हूँ। दाल मखनी बनने की शुरुआत हो चुकी है, तड़के में ही मक्खन डल चुका है और इसमें काफ़ी सारा मक्खन जाता है। अ, अ, अगर आप होटल्स की रेसिपी जाएं तो जितना आपने दाल लिया है उसका 75% तक वो लोग मक्खन डालते हैं, बट हम घर में ऐसा नहीं करेंगे, थोड़ा सा अच्छा वाला वेरिएशन इसका बनाएंगे। प्याज बहुत लाल नहीं करना है, थोड़ा सा आपका प्याज भुन जाएगा तो फिर इसमें ऐड करना है आपको ये जिंजर गार्लिक का प्योरे जैसा बनाया है मैंने, काफ़ी सारा पानी डाल के इसका पतला सा पेस्ट बनाया है, ये ऐड करना है। थोड़ा मैंने बचा लिया है, वो बाद में इस्तेमाल आएगा। और ये है कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर, बस और कोई मसाला अभी नहीं। कश्मीरी लाल मिर्ची का powder for that better red colour. और अब इसको पकाना है।
लाल मिर्चें जो हैं, कश्मीरी लाल मिर्चें, आप इसको इस तरह जब तेल में भूनते हो तो ये बहुत अच्छा कलर देती है, इसलिए इसको यूजुअली टमाटरों से पहले डाला जाता है हर रेसिपी में। ये थोड़ा सा भून जाएंगे। यहाँ पे दाल जो पक रही है एडिशनल पानी डालकर उबालने के लिए रखा हुआ है, इस पे ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये तले में चिपकती है। आप इसे अनअटेंडेड मत छोड़िएगा। जैसे मैंने बताया ना, उड़द दाल काफ़ी ज़्यादा स्टार्ची होती है तो वो चिपकने लगती है। इसे चलाते रहिए। और यहाँ जब हमारा प्याज तो भून चुके थे, लहसुन भी अच्छी तरह भून चुका होगा ना, जिंजर गार्लिक का पेस्ट, अच्छी खुशबू आने लगेगी। तो ऐड किया है मैंने ये चार बड़े बड़े हैवी से लाल टमाटर, जितने लाल उतने बेहतर। और इसको आप ढक्कन लगा के पकाने रख दीजिए। इसमें टमाटर का इम्पोर्टेंट रोल है, जितने अच्छे आप पके हुए टमाटर लेंगे उतना अच्छा आपकी जो ग्रेवी है उसको टेस्ट भी आएगा और कलर भी आएगा। कच्चे टमाटर मत लीजिएगा प्लीज़। वैसे तो इसमें प्योरी डलता है बट प्योरी सबके पास नहीं होती, इसलिए मैंने नहीं बताया। थोड़ा लाल मिर्ची का पाउडर, साद, सादा लाल मिर्ची है ये, कश्मीरी लाल मिर्ची नहीं, लाल मिर्ची का पाउडर, धनिया का पाउडर, बिल्कुल नाम के लिए हल्दी का पाउडर मैंने यहाँ मिलाया है। हल्दी से भी लाल रंग उभरने में जो मिर्ची का लाल रंग है ना वो खिलकर निकलता है, हेल्प होती है रंग उभारने में। मिक्स कर दीजिए अच्छी तरह। और अभी जो मसाला है इसको मैं एक बहुत बड़े से बर्तन में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। आप इसे कढ़ाई में ही बना सकते हो, कुकर में भी बना सकते हो, लेकिन इसको चलाने के लिए आपको स्पेस चाहिए। कढ़ाई में मैं अगर वो सारा दाल डाल देती ना तो वो ऊपर तक आ जाता, फिर मैं इसे चला नहीं पाती, इसलिए मैंने इसको एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है, क्योंकि दाल मखनी को बहुत चलाना पड़ता है, टेल you. तो आप उस हिसाब से बर्तन का चुनाव कीजिएगा। मैं दाल मखनी ज़्यादा बना रही हूँ क्योंकि मेरे घर में बहुत पसंद की जाती है ये दाल, और ये आज जितनी अच्छी लगेगी उससे कहीं ज़्यादा स्वाद अगले दिन लगती है, इसलिए कल के लिए थोड़ा बचाना भी है ना, तो इसलिए मैं ज़्यादा बना रही हूँ। बड़े बर्तन में मैंने दाल और मसाला दोनों इनकॉर्पोरेट कर लिया है और अब इसे चलाना है। और इस स्टेज पे अब आपको इसमें कुछ नहीं मिलाना है, आप इसे पकाइए कम से कम आधा घंटा, ढक्कन लगा के बार बार चला चला के, गाढ़ा हो जाए तो और पानी मिला लीजिए, बट तीस पैंतीस चालीस मिनट एक घंटा जितना आप इसको इस वक्त पका लेंगे, काढ़ लेंगे, आपकी दाल मखनी उतनी ही स्मूथ और टेस्टी बनेगी। और इतनी देर पकाने के बाद है ना, सारे फ्लेवर आपस में अच्छी तरह रच बस जाते हैं। जब आप अच्छी तरह दाल को काढ़ने की प्रक्रिया कर चुके हैं ना, इसके बाद इसमें मिलाइए एक चम्मच मक्खन। मक्खन डालकर नहीं काढ़ना है आपको ये, क्योंकि मक्खन फिर घी सा छोड़ देगा, वैसी दाल आपको नहीं चाहिए, मखनी ही चाहिए। इसलिए मक्खन जब आप ऐड करने का सोचें उससे पहले आपकी दाल अच्छी तरह कढ़ चुकी हो, अच्छी थिकनेस ले चुकी हो, स्मूथ हो चुकी हो, क्रीमी हो चुकी हो, फिर आप डालिए मक्खन और फिर इसे चलाना शुरू कीजिए। अब इसको लिड लगा लगा के पकाने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ढक्कन खोल खोल कर ही चलाते रहिए, हिलाते रहिए, पकाते रहिए। और ज़्यादा अब इसको नहीं पकाना है, बस थोड़ा थोड़ा पकाते रहिए।
दूसरे पैन में मैंने लिया है फिर से मक्खन, एक बड़ा चम्मच मक्खन लिया है और बचा हुआ जिंजर गार्लिक का जो प्योरे जैसा था ना वो मैंने ऐड कर दिया है। ये मिक्सचर देखिए अभी बिल्कुल ही क्लाउडी लग रहा है। ये थोड़ी देर में कोरमे जैसा हो जाएगा क्योंकि जो मक्खन है ना उससे घी सेपरेट हो जाएगा और जिंजर गार्लिक भी अच्छी तरह भुन चुके होंगे। तब तक इसे पकाना है। थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर मैंने यहीं ऐड कर दिया फॉर बेटर कलर। अब इसको भूनते जाइए। कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर थोड़ा सा एहतियात से डालिएगा क्योंकि आ, माना कि इसमें हॉटनेस नहीं होती है बट इसका अपना एक अलग टेस्ट होता है, वो आएगा ही आएगा आपकी ग्रेवी में और वो I tell you बहुत अच्छा नहीं लगता है। तो बहुत ज़्यादा लाल मिर्ची का पाउडर की एकदम ही लाल लाल दाल बनानी है, ऐसा मत कीजिएगा, एकदम मॉडरेशन में डालिएगा। और ये देखिए ये हो गया कोरमे जैसा बहुत सुंदर तैयार। ज़रा सा काली मिर्ची का पाउडर मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ, थोड़ा ही डालना है। थोड़ी सी चीनी फ्लेवर्स को बैलेंस करने के लिए। यह है कसूरी मेथी जो कि मैंने भून लिया था और इसे हाथों से क्रश करके पाउडर जैसा बना लीजिए और ये सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स दे दीजिए। अब ये जो मसाला तैयार है ये ऐड कीजिएगा दाल मखनी के अंदर। एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगी, ये जो दाल मखनी अभी आप पॉट के अंदर देख रहे हो ना, इस स्टेज पे आप इसे सेव भी करके रख सकते हो, प्रिजर्व कर सकते हो फ्रिज में। तो जब भी आपको खाना हो तो निकालिए, गर्म कीजिए और ये जो तड़का अभी बनाया है सेकंड तड़का, ये ऐड करके आप इसे खा सकते हैं। ऐसा लगेगा जैसे आपने अभी बनाया है, बट ये तड़का डालकर आप इसे प्रिजर्व नहीं कर सकते हैं। अगर आपको अगले ही दिन खा लेना है तो वो एक अलग बात है, बट अगर आप दो तीन दिन के लिए प्रिजर्व करना चाहते हो तो तड़का डालने से पहले इसे प्रिजर्व कर सकते हैं। सारी चीज़ें मिला देने के बाद अच्छी तरह स्टर दीजिए, सॉल्ट वगैरह यहाँ चेक कर लीजिए और अब यहाँ प्लीज़ पानी वानी नहीं मिलाइएगा। मक्खन डालने से पहले ही जो करना है वो कर लीजिए। मक्खन डालने के बाद और इसमें कुछ भी पानी वानी नहीं डालना है। चला चला के थोड़ी देर पका लीजिए। थोड़ी देर पका लेने के बाद मैंने कर दिया है गैस बंद और अब मैं डालूँगी इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट, वो है मलाई। मैंने लिया है अमूल फ्रेश क्रीम, आप घर का मलाई भी ले सकते हो, बट इसे डालने के लिए गैस बंद करना ज़रूरी है। दाल आपका बिल्कुल वैसा बन चुका हो जैसा आपको चाहिए, थिकनेस, नमक, एवरी सिंगल थिंग। और इसके बाद गैस बंद करके ही मलाई मिलाइएगा और फिर इसे स्टर कीजिए। पाँच सात मिनट इसे स्टर कीजिए। लुक एट द कलर, आपको ये देखकर ही पता चल रहा है कि ये कितना क्रीमी है, एकदम ही स्मूथ। और मलाई डालने से थोड़ा सा इसका कलर मिल्की, थोड़ा सा क्लाउडी हो जाता है और दाल मखनी हो गई है आपकी तैयार। डिफ़िकल्ट नहीं है ये रेसिपी, थोड़ी सी ट्रिकी है, कब क्या डालना है, कितना डालना है और किस तरह इस्तेमाल करना है। एंड ऑब्वियसली दाल एक ऐसी चीज़ है, दाल ही नहीं सारे जो कठोर होते हैं ना लेंटिल्स, जिनको पकने में बहुत टाइम लगता है, उनको आप जितनी ज़्यादा देर पकाइएगा उतना ही बढ़िया उसका स्वाद निकल कर आता है।
दाल हो गई रेडी। सर्विंग बोल में मैंने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है। गार्निश कीजिए थोड़ी सी क्रीम के साथ और ये दाल आप बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। बिल्कुल रेस्टोरेंट वाली दाल से कम नहीं लगती है, बहुत ही मज़ेदार और स्वाद ये दाल बनती है। और इसके साथ मैं बना रही हूँ चपाती। आप चाहें तो नान भी कर सकते हो। और ज़्यादातर हम लोग दाल मखनी और नान ही ऑर्डर करते हैं जब रेस्टोरेंट जाते हैं, बट मेरा मन नहीं था, मतलब शर्मा जी बच्चे लोगों को भी नान खाने का मन नहीं था, इसलिए मैं चपाती कर रही हूँ। नान की एक रेसिपी मैंने पहले बनाई थी, उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूँगी। अगर आप इफ़ you are contemplating कि आपको नान खाना है इसके साथ, तो वो रेसिपी आप रेफ़र कर सकते हो, अच्छी लगेगी आपको। और डिनर हमारा हो चुका है और जो दाल मखनी मैंने बनाई थी आप ये ट्राई कर सकते हो, आपको पसंद आएगी। बहुत अच्छी बैलेंस्ड टेस्ट की बनी थी। वैसे मैं आपको बताऊं, दाल मखनी का जो मैंने बनाया है यही एक रेसिपी नहीं है, बहुत सारे रेसिपी हैं। और आजकल तो ऐसा है ना, कोई भी डिश का सिर्फ एक रेसिपी होता ही नहीं है, अनलेस लाइक बहुत ही पिक्यूलियर डिश हो। हर एक का अपना वेरिएशन होता है। जैसे मैंने अपने हिसाब से उसमें थोड़ा सा प्याज भी डाल दिया। दाल मखनी में बेसिकली प्याज नहीं जाता। ऐसे ही बहुत लोग अपने हिसाब से चना दाल, मूंग की दाल भी डाल देते हैं और कोई लोग तो राजमा भी नहीं डालते। तो बहुत सारे वेरिएशन हैं, बट I am sure आप ये वाला रेसिपी ट्राई करोगे आपको पसंद आएगा, because आपको मेरे रेसिपीज़ पसंद आते हैं। और इसके साथ सबसे अच्छे जाती है नान, गार्लिक नान भी पसंद करते हैं लोग, बट मुझे ऐसा लगता है कि इसके साथ है ना बहुत मज़ेदार लगेगी पानी के हाथ की रोटी। और पानी के हाथ की रोटी बहुत ही ज़्यादा मुझे लगता है it's very special now, because ये एक ऐसी रेसिपी है जो बड़े-बड़े रेस्टोरेंट्स के मेन्यू कार्ड पे भी नहीं मिलती। आपके घर में बड़े होने चाहिए जिन्हें चूल्हा ऑपरेट करना आता है एंड चूल्हा होना चाहिए तो ही ये रोटी आपको खाने को मिलेगी। जैसे मेरे बच्चे, उन्हें तो पता भी नहीं कि पानी के हाथ की रोटी क्या होती है, मुझे बनानी भी नहीं आती, मैं सच कहूँ आपको। मैंने सिर्फ मेरी मम्मी को करते हुए देखा, मेरी मम्मी बहुत अच्छी पानी के हाथ की रोटी बना लेती थी, तो मैंने कभी तो ट्राई भी नहीं किया। उस वक्त तो मैं उतना कुकिंग वगैरह सीखती भी नहीं थी, करती भी नहीं थी। और उसके बाद से जब से करना शुरू किया तब से I have this gas stove thing जो यूजुअली हम सबके घर में होता है। तो पानी के हाथ की रोटी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको अभी शायद उसके टेस्ट का पता भी नहीं होगा। जब मम्मी बनाती थी तो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी। वो थोड़ी अलग तरह की रोटी होती है, सॉफ्ट भी होती है बट क्रिस्पी भी होती है। हम लोग तब भी ये डस्टिंग वाला जो होता है ना, फ्लावर डस्ट करके रोटी बनाते हैं, मैं वही प्रेफर करती थी। इनकेस आपको नहीं पता पानी के हाथ की रोटी क्या होती है, तो वो बेसिकली होती रोटी ही है, थोड़ी सी थिक होती है। हमारी ये जो चपाती होती है ना, जिसे हम फ्लावर में डस्ट करके बनाते हैं, पतली होती हैं ये, इससे थोड़ी सी थिक होती है और वो यूजुअली चूल्हे पर बनाई जाती है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, सॉफ्ट और सोंधी होती है वो रोटी, बहुत अच्छी लगती है। आपको एक बात बताऊँ, अपनी लाइफ के एक्सपीरियंस से मैं बता रही हूँ, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो एक बार ज़िंदगी में खो जाएँ तो दोबारा मिलना मुश्किल है। लेकिन I have perceived कि अगर वो चीज़ें मटेरियल चीज़ें हैं तो शायद आप उन्हें दोबारा पा सकते हो, बट मोमेंट वाली जो बातें होती हैं, रिलेशंस, बंदा, वो चले जाएं तो फिर वो वापस नहीं आते। इसलिए आपके पास जो है उसे सहेज के रखिए, cherish those moments, cherish those relationships, तभी जब वो आपके पास हैं, क्योंकि उसके बाद तो इट्स लाइक टू लेट। तो जब भी आपके पास ये सब चीज़ें हैं तो चेरिश देम, बिकॉज़ कल हो ना हो। और बहुत सारी चीज़ें मुझे जब मैं ऐसी बातें करती हूँ तो नॉस्टैल्जिया हो जाता है। अच्छा, बहरहाल ये सब छोड़िए, मैं आपको बताना चाहती थी कि यहाँ वडोदरा में, और सिर्फ वडोदरा ही नहीं, वडोदरा, सूरत, राजकोट और अहमदाबाद में है ना, आज सैटरडे से नाइट कर्फ्यू इम्पोज़ कर दिया गया है। तो यानी कि रात को 9 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक अभी वापस जैसे लॉकडाउन में पुलिस होती थी ना रोड्स पर और आपको बाहर आना अलाउड नहीं था, कर्फ्यू अभी वैसा होने वाला है। तो समवेयर ऐसा लग रहा है, मतलब आ, हम लोग तो अनलॉक की तरफ ही जा रहे थे ना, अभी वापस कर्फ्यू, तो ऐसा लग रहा है कहीं लॉकडाउन वापस ना लगा दिया जाए। वो तो खैर देखते हैं कि क्या होता है आगे। आपके सिटी का क्या हालत है आप मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हो। वडोदरा मतलब हमारा यहाँ गुजरात के चार सिटीज़ का ऐसा हालत है वो तो मुझे पता है। आपके स्टेट में क्या रेगुलेशंस हैं, do share them with me. तो बस इसी के साथ आ गए हम इस वीडियो के एंड पर। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो और रेसिपीज़ पसंद आई हैं। रेसिपी आप ट्राई कर सकते हो, अच्छी थी। और मैंने अगर आपको इसके साथ गार्लिक नान खाना है ना, तो मैंने एक आटा नान की रेसिपी भी शेयर की थी, उस वीडियो का लिंक मैं रख दूँगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अच्छी रेसिपी है वो, आप में से जिसने भी वो ट्राई की पसंद की है तो आप चाहें तो कॉम्बिनेशन करके खा सकते हो। यूजुअली इसी तरह खाया जाता है, बट आज कोई ऐसा ऐसा स्पेशल डे नहीं था, मैंने वीकेंड के हिसाब से बनाया था, तो नान वगैरह खाने का मूड नहीं था, इसलिए मैंने तो चपाती कर दिया। आप चाहें तो नान बना सकते हो। रेसिपी ट्राई करना, आपको पसंद आएगी, शेयर कर सकते हैं आप। जल्दी ही मिलूंगी मैं आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी रखें अपना ढेर सारा ख्याल, मुझे दीजिए इजाज़त, bye bye, take care. Channel पे अगर आप पहली बार आए हैं तो जाते हुए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.